साश्विकाल जी तुसी देख रहे हो हम दर्द टीवी ता मेहाँ खुश्पू पंजाब बुलिटन दा अगाज कर देयां कुछ मुख सुर्खियां देनालर CISF कॉंस्टेबल देहा कचाई बजुर्ग किसान बेबे ओ बहादुर्ती जेल जान ली त्यार बिजुर्ग बेबे पंजाब दे कुल 308 उमीदवारा चो 299 दियां जमान ता जब्त पंजाब चोवी कंटेयां चो एक डिगरी वद्याता आपमान एक हफ़ते चो ता आपमान श्याली डिगरी तो जावेगा पार पंजाब दे 6 जिल्यां चालाट मोहाली चे CISF महिला सिपाही खिलाफ मामला दर्च कुलविंदरकौर नहीं होवेगी गिरफतार चंडिगर दे अरपोर्ट ते कंगना रनौत दे थपड मारन वाली CISF कॉंस्टेबल कुलविंदरकौर दे हक देवेच बजूर्ग किसान बेबे आ गई है जहां ओही बजूर्ग किसान बेबे जैस्ते ट्वीट कंगना रनौत देवलो किसानी अंदोलन दे वेले कीता गया सी जैस्तो बाद उस वेले वी कंगना दो बहुत जादा विरोध होया सी ताहून भी जदो थपड मारे जान दा एविवाद हो जान दा उस बाद कुलविंदरकौर दे मुहों एक गाल निकल दी है कि जैस वेले कंगना ने एक ब्यान दिता एट्वीट कीता मेरी मावियों से तर ने देविच बैठी सी ताहून ओही बजुर्ग बेबे कुलविंदरकौर दे हक चाहिए बेबे दा कहना है कि ओ लड़की यानि कुलविंदरकौर बेहद ही जादा बहादूरती है बहादूर कुडी है ताह मैं उस देली जेल जान नुवी त्यारा बॉलिवुड दा कारा थे सांसद कंगना रनौत नू चंडिगेड एरपोर्ट थे सी आई एस अफ दी महिला कॉंस्टेबल कुलवंदरकौर देवलो थपड मारे गया सी तदास्दे की थपड मारन दा कारण वी दस्या गया कंगना ने जस महिला किसाना नू लेके सो सो रुपे लेके तरने ते बैठन वाली क्या सी ता उस से वेले उस दी मावी बैठी सी अज्रेहा जो है कॉंस्टेबल देवलो क्या गया हलांके जस महिला किसान महिंदरकौर दी फोटो नू लगा के कंगना ने गलांकिया सी होनो मीडिया सामने आगे ने कंगना दी थपड कांड ते महिंदरकौर ने ना सिर्फ कुलविंदरकौर दी समर्थन दिता बलकि यह भी कह दिता की CISF कॉंस्टेबल दे लियो जेल जौन दे लिवी त्यार ने इही नहीं बज़ूर्ग महिला के सान ने CISF कॉंस्टेबल नू पंजाब दी बहादूर ती वी दस्या ताहून महिंदरकौर दा कहना है क्यों पूरा समर्थन देन गे कुलविंदरकौर नू लोग सब चोना वी सो चौवी दे नतीजे इस कदर हैरानी जनक रहने की लोका दिनालनल पार्टियां जो रवाइती पार्टियां कहलो वी बहुत जादा हैरान ने ताह इस वार दाजिया की 308 उमीद वारां दिवलो नाम जद गयां दाखल कीतियां गयां जना दे विच्च दो सो उन्हान वे उमीद वारां दिया जमानता जबत हो गयां तृदा लियilly के लगर्वार से टाने देवारां दे जमानत जबत हु ए जबत होई है इस साल लोकसबा चोणा 24 देली पंजाब तो 308 उमीद्वार चोण मैदान चुत्रे परोना देविचो 299 अपनी जमानत भी नी बचा पाई जेकर अजाद ते छोटी पार्टियां दे उमीद्वारा नो छाड़ के चार वडियां पार्टियां दी गाल कीती चाहे तैना देविच अकाली दल दे उमीद्वारा दी गनती सब्तो जाद है जदकी पुराण समय देविचो ना दे सहयोगी रही बीजेपी दूजय नंबर ते है चोण कमीशन दे वलो जादी आंकड़या दे मताबक उमीद्वारा दी सूची देवेच अकाली दल दे दस पाच पा दे चार ते कॉंग्रेस दे एक उमीद्वार शामल है जित्यों तीजे नंबर ते आ गए ने पंजाब दे वेचे जित्ते पिछले कुछ दिना तो राहत मिली सी गर्मी तो उत्थी ही हुण एक वर फिर तो गर्मी ता अलर्ट जारी कर देता गया तो दस दिये की एक डिगरी तापमान कल नालो अज वद चुक है तापमान दे वेचे फिर तो वदावा हो गया तो दस दिये की जस तरीके दनाले तापमान वद या तो क्या जा रहा मौसम विपाग दे वलो नुमान और वाले एक हफ्ते देविच दोबारा तो पंजाब देविच तापमान 60 डिगरी नू पार कार जाएगा तो जो वेस्टरन डिस्टर्बेंस है उस दा असर पंजाब देविच मुढ तो काट रहे है पंजाब देवेचे पिछले एक हफ़ते देवेचे वेस्टरन डिस्टर्बंस असर काट होन लाग गया पिछले चौवी कंट्या देवेचे बारिश दे अनुमान दे बावजूद वी कई थामत बारिश नहीं हुई जस्तो बाद पंजाब दे औसत तापमान दे वेचे करीब 0.9 डिग्री दा वादा देखे गया उमीद है कि कुछ दिना दे रहत तो बाद एक वर फिर तो तापमान दे वेचे वादा होएगा सुस्त हो चुक्के वेस्टर्ण डिस्टर्बंस दा असर पंजाब दे मालवा दे छे जलियां फरोज पर फजल का मुक्त सर फरीद कोट मोगा आते बठिंडा दे वेच आज वी देखन मिल सकता है अनुमान है कि आज इत्थे बारिश हो सकती है ते हवावा चाल सकती है ने पंजाब देना 6 जुलियां देवेच येलो अलर्ट जारी कीता गया ता होर पूरे पंजाब देवेच किसे भी तरह दा कोई वी अलर्ट नहीं है ता हीट वेव देली पंजाब नू ते आरेंड देली क्या गया क्योंकि वेस्टर्ण डिस्टोर्बिंस दा असर एकवर फिर तो काट गया ते अंदाज्ये लगाये जारे ने की होन दोबारा तो ता आपमान वदेगा ते गर्मी एकवर फिर तो अपने चरम ते पहुंच सक द चंडिगर दे एरपोर्ट ते कंगना रनौत नू थपड मारन वाली कुलविंदर कॉर जो CISF दी कॉंस्टेबल है कुलविंदर कॉर एरपोर्ट सुरख्या देविच उसदी ड्यूटी से तनाथ सीता थपड मार दिता जानदा ताहोन कुलविंदर कॉर दे खिलाफ मामला दर्ज हो चुक है हिमाचल परदेश तो मंडी दी सांसत ते अधाकारा गंगना रनौत नू थपड मारन वाली CISF दी महिला जवान कुलविंदर कॉर दे खिलाफ मोहाली पुलस दे एरपोर्ट थाने देवेच मुकदमा दर्ज कार लया गया उस देखलाफ मुकदमा IPC दी टारा दिनसो तो यानि कुटमार करना टितिनी सो कताली यानि रस्ता रोकन दे तैत कीता गया इसद्र जवान कुलविंदर कॉर दी गिरफटारी नहीं हुएगी क्योंकि दो में जो ता रावान जमानती ने इस देवेच उसनों पुलिस टेशन तो ही जमानत मिल जाएगी फिलाल मुल्जम कुल विंदर कौर नो CISF ने अपनी हिरासत देवेच रख्या ते पुलस इस मामली दी जांच कार रही है पंजाब दे जलंदर देवेच एक इंसानियत नो शरम सर करदा होया मामला समने आगया दास दे की चुन्नी खिचन लेके विवाद शुरू होंदा ते विवाद एस कदर वद जांदा कि उस महिला दी चपला दे नाल मार्कुट कीती जांदी है ता इस मामले देवेच होने फायार दर्ज हो चुकी है तदास दे की इस मामले देवेच पंज लोक नामजद होया ने स्थानक मुखी उस दी पतनी सने पंज लोका नो इस देवेच नामजद कीता गया पंजाब दे जलंदर दे वेचे स्वर्न पार्क दे कोड एक महले दे पर दान उसदी पतनी होते उसदे साथियां दे वल्लो रल के एक महिला देनाल बद सलूकी कीती गई अते नाल दी नाल उसनों चपला देनाल बुरी तरह कुट्या गया इसनों लेके थाना डिविजा नंबर आच दी पुलस ने पेड़त पोणम दे ब्यान दर्ज कारके रंजीत संग उर्फ डीसी गुर्जंदर संग निवासी गुरू रामदास नगर बली परदा आंते उसदी पतनी सने होरा ते 303, 303, 304 चुरिंजा ए अते तारा चौनती देत मामना दर्ज कीता है सारे मुल्जमा दी गिरफतारी हले बाकी है तो थे बली ने दस्या कि मेरे टैक्सी दा कैम है मैं पीड़त महिला दा कईवार राजी नामावी करवा देता पर राजनीते गरंजस दे चाल दया मेरे ते फायार दर्ज करवाई गई है बली दा कहना की मेर कि लगाए गे सारे अलजाम गलत ने तो थे ही कटना तो बाद परिवार ने पूनम नो तुरंत हस्पताल दविच परती करवा देता जिते डॉक्टरा ने उस दा इलाज शिरू कीता है पुलस ने जांच तो बाद एक एस दर्ज कीता है पीड़त पूनम देवलो जलंदर द जुडेर होसाडे चैनल हम्दार्द टीवी दिनाल